सेंसिटिविटी का शाब्दिक अर्थ होता है संवेदनशीलता। कुछ व्यक्ति संवेदनशील होते हैं, कुछ कम संवेदनशील होते हैं। ठीक वैसे ही हमारे शरीर के जो आर्गन हैं, हमारे शरीर के जो अंग हैं, वो भी संवेदनशील होते हैं। लेकिन कब हो जाते हैं? जब हम इसको निगलेक्ट करते हैं, नेग्लिजेंस होता है, जब इसका हम रख रखाव और ध्यान नहीं देते हैं तब। आज के समय में एसिडिक चीज़ों का खान पान में उपयोग बढ़ गया है। हम जो कोल्ड ड्रिंक पीते हैं उसमें कार्बोनेटेड वाटर होता है, एसिड होता है, उसका पीएच कम होता है। वो हमारी दांतों की बाहरी परत इनेमल को गलाता है। ऐसा चाय कॉफ़ी के साथ भी होता है, थोड़ा कम मात्रा में होता है। और एसिडिक चीज़ों में ये कार्बोनेटेड वाटर हैं, जितने भी प्रोसेस्ड ड्रिंक्स हैं, इनमें ये ज़्यादा मात्रा में होता है। तो धीरे धीरे, और कुछ लोग हैं जो खट्टे फलों का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं लेकिन कंसंट्रेटेड इस्तेमाल करते हैं, यानी उसको पतला नहीं करते, सीधे इस्तेमाल करते हैं। तो विटामिन सी में भी एस्कॉर्बिक एसिड होता है जो सीधे हमारी दांतों की इनेमल पे काम करता है। तो ऐसी स्थिति में, या कुछ लोगों को हार्ट बर्न होता है, यानी पेट का कुछ भाग, कुछ लिक्विड ऊपर आ गया, मुंह में आ गया, और वो कहते हैं पेट का तेजाब मुंह में आ गया। वो उसमें भी जो गैस्ट्रिक एसिड निकलता है हमारे पेट से, उसमें भी हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। तो इस तरह का जब भी एसिड हमारी इनेमल पर पड़ता है तो उसकी ऊपरी परत को गला देता है, और उसके नीचे है डेंटिन। डेंटिन पतली होती हैं और उनमें बहुत ही संवेदनशीलता होती है, वो सीधे नर्व से जुड़ी रहती है। तो जब कभी भी ऐसा हुआ कि इनेमल हट गई, हमें ठंडा या गर्म मालूम चलने लगता है, और एक ऐसी स्थिति आ जाती है कि हम थोड़ा भी ठंडा बर्दाश्त नहीं कर पाते। इसी को कहते हैं सेंसिटिविटी या संवेदनशीलता, दांतों की अत्यधिक संवेदनशीलता। तो ऐसे में अगर आप घरेलू उपचार की बात करें या चिकित्सक के उपचार की बात करें तो दोनों में प्राथमिक तौर पे एक काम जरूर किया जाता है। पहला कि एक हमारे पास जेल होता है जिसको सेंसिटिविटी जेल कहते हैं, एल्युमिनियम ट्राइऑक्साइड और बहुत चीज़ें उसमें होती हैं, वो इन डेंटाइनल ट्यूबुल्स को कवर कर देती है। इसलिए दो मिनट तक उसको लगा करके जेल को दांतों पर जहां लग रहा है छोड़ देते हैं, और फिर ब्रश नहीं करना होता, हल्का कुल्ला कर लेना होता है। तो धीरे धीरे वो जो खुली हुई ट्यूब्यूल्स हैं, जो नलियां हैं पतली पतली, वो भर जाती हैं। और अगर ऐसा नहीं होता है तो आपका आप डेंटिस्ट के पास आइए, वो एक बॉन्डिंग एजेंट लगा करके और बहुत सारी तरीके हैं जिनसे वो चीज़ कवर की जा सकती है। और आप सेंसिटिविटी एक बहुत छोटी सी समस्या है जिससे आप निजात पा सकते हैं। अगर पल्प तक पहुंच चुका है तो फिर आरसीटी करके भी इसका इलाज किया जाता है। ये निर्भर करता है कि उसकी गहराई कितनी है, कितनी ऊपरी परत हटी है।
सेंसिटिविटी का इलाज बिल्कुल संभव है और इससे आपको बिल्कुल घबराना नहीं चाहिए। आज के समय की ये बहुत आम बात है। आपको या तो जेल लगाने के लिए आपका डेंटिस्ट प्रेस्क्राइब करेगा कि दिन भर में चार से पाँच बार आपको जेल लगाना है और हर बार साफ़ हाथों से, मैं कहूँगा क्योंकि मैं बार बार हाइजीन की बात कर रहा हूँ, साफ़ सफाई की बात कर रहा हूँ, तो हर बार साफ़ हाथों से दो मटर के दाने के बराबर अपनी तर्जनी उंगली में लीजिए, गुनगुने पानी से अपने हाथों को पहले धो लें और जहाँ जहाँ पर आपको सेंसिटिविटी लग रही है वहाँ पर वो जेल लगाएं और दो मिनट के लिए पूरी तरह छोड़ दें। मुंह जब आपका भर जाए तो आप गार्गर कर लें सामान्य पानी से। जैसे ही जेल वो ख़त्म होगा, लगभग पचास या सौ ग्राम का जेल होगा, जो आपका जेल हफ्ते दस दिन में ख़त्म हो जाएगा, आपकी सेंसिटिविटी चली जाएगी। अगर नहीं जाती है तो दूसरे उपाय किए जाएंगे।